हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही साधारण से सामानों से बनने वाली पेड़े की रेसिपी, जो बिल्कुल मार्केट स्टाइल बना है और स्वाद भी मार्केट वाला ही है। बस ये घर के सेफ इंग्रेडिएंट से बना है। सबसे ख़ास बात ये है कि ये एकदम मेल्ट इन माउथ है और ये बहुत ही कम समय में बनी है। फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेना है फुल फैट मिल्क, या जो आपके घर में दूध है वो दूध लेंगे एक पैन में, और ये दो कप दूध है। अब दूध को आपको चलाते हुए पकाना है क्योंकि दूध बहुत तेज़ी से बॉटम में लगता है किसी भी बर्तन के, तो इसको चलाते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाइएगा जिससे दूध बिल्कुल ना लगे, नहीं तो आपकी मिठाई जो बनेगी उसका टेस्ट थोड़ा सा ख़राब हो जाएगा। और ये चलाते हुए लगभग हाफ हो गई है, जितनी क्वांटिटी डाली थी एक कप बचा है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं हाफ कप चीनी, आप यहाँ पर मिश्री का भी उपयोग कर सकते हैं, और ये हाफ कप मिल्क पाउडर। अब सारी चीज़ों को ठीक से मिक्स कर लेते हैं। चलाते हुए ही आपको मिलाना है जिससे जो मिल्क पाउडर है इसके लम्स ना बने। और देखिए हल्का सा मैंने मिक्स किया और थोड़ा सा लग भी गया है, तो इसको आपको बराबर चलाते रहना है जिससे बिल्कुल ना लगे। और तब तक हम पकने देते हैं इसको और आगे की तैयारी कर। यहाँ पर हम लेंगे एक फ्रेश नारियल, जिसका ये ब्राउन वाला पार्ट हमें पूरी तरीके से निकाल देना है। और आप इस ब्राउन वाले पार्ट को फेंकिए नहीं, इससे आप किसी भी मिठाई को गार्निश भी कर सकते हैं। इसे आपको प्रॉपरली पूरी तरीके से इसको छील लेना है और इसे अब हम करेंगे ग्रेट। तो आप इसको मीडियम साइज़ वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लें। पूरा नारियल ग्रेट कर लिया है। अब हम इसे करेंगे ड्राई रोस्ट। तो एक पैन लेंगे, इसमें आपको इसको लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक ड्राई रोस्ट कर लेना है। इससे इस मिठाई की सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। अब आप इसे आराम से दस से पंद्रह दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। और इसमें जो बड़े वाले पार्ट्स हैं इन्हें आपको हटा देना है जिससे आपकी मिठाई एकदम स्मूथ बने। तो ये तीन से चार मिनट के बाद अब आप इसे ट्रांसफ़र कर लें ग्राइंडिंग जार में और इसे ग्राइंड कर लेते हैं। बिल्कुल फाइन ग्राइंड कर लेना है। फाइन ग्राइंड करने से होगा जो आपकी मिठाई बनेगी बिल्कुल स्मूथ मार्केट स्टाइल लगेगी। तो ये देखिए बिल्कुल स्मूथ ग्राइंड हो गया है। दूध को उबालते हुए भी टाइम हो गया है और ये थ्री बाई फोर्थ रह गया है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं ये तैयार किया हुआ नारियल का बुरादा और अब इसे चलाते हुए आपको तब तक पकाना है जब तक कि ये बॉटम को ना छोड़ने लगे। तो आप इसको बराबर चलाते रहिएगा, नहीं तो ये बहुत तेज़ी से लगता है और फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है।
थोड़ी देर भूनने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है वन टीस्पून देसी घी। इससे ये मिठाई बहुत ही शाइनी बनेगी, एकदम स्मूथ बनेगी और इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी सी आएगी। तो ये चलाते हुए सात से आठ मिनट हो गए हैं। सात से आठ मिनट में देखिए ये बिल्कुल बॉटम को छोड़ने लगा है। फ्लेम को कर देते हैं ऑफ और इसे अभी आपको इस तरीके से चलाते हुए थोड़ा सा फैलाते हुए भून लेना है, क्योंकि कुकिंग प्रोसेस चलती रहती है। अभी पैन गरम है तो इसमें कुकिंग प्रोसेस चल रही है, तो जितना मॉइस्चर होगा और ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ये सूखता है तो बहुत तेज़ी से लगने लगता है। अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक प्लेट में और इसे ठंडा कर लेते हैं। तो ठंडा करने के लिए आप इसको फैला दीजिए जिससे ये जल्दी से ठंडा हो जाए। चार पाँच मिनट में ये बहुत ही आराम से ठंडा हो जाता है। तब तक हम कट कर लेंगे पिस्ता। तो ये मैंने पिस्ता कट कर लिया है और ठंडा हो चुका है हमारा मिक्सचर। इसे हम इस तरीके से रोल के शेप में बना लेंगे जिससे जो मिठाई बनेगी वो बिल्कुल समान आकार की बनेगी। तो इसे मैंने बराबर पोर्शन में कट कर लिया है और आसपास के रफ पोर्शन को निकाल दिया है और इससे हम बॉल्स तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये नारियल एक कप नारियल था, इससे ये देखिए बहुत अच्छे से सात से आठ मिठाई काफ़ी अच्छी बन जाती है। और अब आपको बनाना है यहाँ पर इसको शेप देना है, तो इसके लिए मैंने ये क्वालिटी बॉल्स की जो आइसक्रीम का बॉक्स होता है, कप होता है, उसी को लिया है। इसमें बहुत सुंदर शेप आता है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल। और इसमें मैंने हल्की सी ग्रीसिंग करने के बाद देसी घी से ग्रीस किया है और इसमें डाला है पिस्ता जो कट किया था और एक बॉल्स को डाल दिया है और हल्के हाथों से प्रेस करेंगे। बहुत तेज़ी से प्रेस नहीं करना है, बस हल्के हाथों से प्रेस करेंगे जिससे ये आसानी से निकल आए। और ये देखिए कितनी खूबसूरत मिठाई बनी है दोस्तों। इसी तरीके से मैं आपको दूसरी भी बनाकर दिखाती हूँ। इतने में लगभग आठ पीस बने हैं। तो ये देखिए मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ, है ना बहुत सुंदर सी मिठाई। सच में दोस्तों देखने में बहुत सुंदर है, उसी तरीके से ये खाने में भी बहुत अच्छी है। तो Hello friends, अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब।